हाई फ्रेंड्स वेलकम टू जी आरेश टेक्निकल आज हम लोग इस बुक का रिभू करेंगे वो है सी बीएसी पैटर्न पर आधारित बिद्या सागर पब्लिकेशन का आंकिक रसाय नुमेरिकल केमेस्ट्री मलब जितने भी नाइन्थ और तेंथ में केमेस्ट्री के नुमेर इस बुक में आप अध्यान कर सकते हैं पूनम बर्मा द्वारा ये लिकित पुस्तक है और भी इस परकासन के अच्छे अच्छे बुक मार्केट में उपलब्द हैं आप खरीच सकते हैं इस बुक का रिभू करने से पहले इन बुक का भी आप थोड़ा सा जानकारी प्राप इस परकासन का बहुत ही ज्यादा बिगने वाला पुस्तक है पूनम बर्मा ने अपना बात रखा है जो कि इस बुक की राइटर है कि और एक चैप्टर से अलग-अलग टाइब के कोस्चन इसमें दिये गए हैं आईए कॉंटेंट के बारे में जानकारी प्राप्त करें पह सबका इस बुक से आप नुमेरिकल कर सकते हैं काफी अच्छा बुक है और इसमें डिफिनेशन के साथ साथ नुमेरिकल भी दिये गए हैं कि कब कैसे कौन सा नुमेरिकल काम करेगा और फर्मूला यूज कौन कौन होगा सब कुछ दिया गया है जैसे एक जांपल में परकास की गति 3 इंटू 10 टू दिपावर 8 मीटर पर सेकेंड होता है तो उस अधारित बहुत सारे प्रश्ण है जिसको वो भैलू पूट करके आप सॉल्व कर सकते हैं ये लोगरित्मिक डाटा दिया गया है इसको आप जब नुमेरिकल सॉल्व करते हैं कोई कोई नुमेरिकल में इसका बहुत यूज होता है लोग के भैलू अगर पता हो तो एंसर बहुत असानी से निकल जाता है इस तरह के प्रश्ण आप देखेंगे और ये जो बुक का कॉंसेप्ट है काफी किलियर है स्टुडेंट इससे जादा से जादा फायदा उठा सकते हैं अगर अच्छा माक्स लाना है तो बिद्या सागर पब्लिकेशन का बुक ही पढ़ें क्योंकि इसमें जो कॉंसेप्ट है बिलकुल अलग तरीके से है जिससे माक्स आपका कटेगा नहीं और अच्छे अंक आप कर सकते हैं जैसे कि 10 to the power minus 3 mhcl घोल को 100 गुना तनु किया गया तो तनु घोल का pH ग्याद करें तो इस तरह से pH भैलू आप ग्याद कर सकते हैं और ये बहुत महत्तपूर्ण है संकेत परमानु संख्या और इलेक्ट्रानिक विन्यास और इलेक्ट्रानिक विन्यास के रूब तो ये सब के दिये गए हैं और बहुत ये इंपोर्टेंट होता है क्योंकि cds nda में इससे एक प्रश्ण तो रहते ही रहते हैं और जो जेनरल 10th 12 का एक्जाम होता है 910 का उसमें भी इससे एक दो प्रश ने रहते हैं क्योंकि objective में पूछे जाते हैं और हलके फुल के numerical भी देता है कभी कभी तो आप इस बुक को जवस्य खरीदें अगर नहीं मिलता है तो मुझसे comment section में संपर्क कर सकते हैं बुक काफी अच्छा है अंदाजा आप इन डाइग्राम से लगा सकते हैं कि कितना साधार अनभासा में ये बुक आपके लिए उपलब्ध कराया है ये जो आप देख रहे हैं electron bond इसे कहते हैं और इससे भी class 12 में जो board का paper होता है उसमें एक दो प्रश्ण तो रहते ही रहते हैं pdf अगर आप कहेंगे तो मैं मौझूद करा दूंगा अच्छा oxygen का electron vinyas कैसे निकालेंगे तो देख लेक दम सरल तरीका है magnesium electron vinyas इस तरह से काफी अच्छा रोचक बुक है जानकारी atomic structure भी दिये गए हैं जानकारी की भरमार है इसमें बुक तो देखने में छोटा सा है लेकिन बहुर वैरी सीम और फिर बहुर model of atom पांच नंबर और एक दम आता ही आता है तो आप वीडियो पांच करके लिख भी सकते हैं और कहेंगे तो इस बुक को मैं अच्छे तरीके से आपको पढ़ा भी दूंगा और ये pH scale बढ़ती अमलियता उदासीन बढ़ती चारियता एसीड और बेस को बहुत अच्छे से समझाया गया है उपर से हिंदी माधियम में कुछ अमलो के नाम एम उनके सूत्र तो देख सकते हैं हाइड्रोकलोरिक अमलो को HCl कहते हैं हाइड्रोबोर्मिक के अमलो को HBR हाइड्रो आयोडिक अमलो को HI इस तरह से सभी दिये गए हैं कि एसीटी कमल को CS3COOH यहाद कर लिजगा इंपोर्टेंट है इस तरह से यह बूक मैं आपको रेकॉमंड जरूर करूंगा कि अगर टेंथ में हैं नाइन में हैं तो जरूर इस बूक को खरीद के नुमेरिकल में पूरा अंक प्राप्त कर सकते हैं तो आज के लिए बस इतन ही फिर मिलेंगे हस्ते मुस्कुराते रहिए और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक सेयर करिए ताकि उनको भी नुमेरिकल में कोई कठी नाई नहों देखे कितने अच्छे अच्छे प्रश्ण यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं तो एक ही वीडियो में आपको मैंने बहुत कुछ बताया है तो आपका भी हक बनता है कि लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को जरूर दबाएं जोर से दबाएं ताकि सालों साल आप मेरे स जूड़े रहें और अने को अच्छे अच्छे ग्यान प्राप्त कर सकें जाहिंद वंदे मातरम